तो दोस्तों, आज मैं एक Netflix हॉरर सीरीज को एक्सप्लेन करूंगा जिसका नाम है brand new cherry flavour. And trust me, ये बहुत ही बढ़िया सीरीज है। इस सीरीज की स्टार्टिंग में IMDb rating 7.1 stars थी, लेकिन अब इसकी IMDb rating बढ़ चुकी है जो कि है 7.3 स्टार्स आउट ऑफ 10। इसको डायरेक्ट किया है निक एंटोस्का और लेनोर जायन ने। ये एक लिमिटेड हॉरर सीरीज है जिसके अंदर टोटल आठ एपिसोड्स हैं एंड मैं यहाँ पर इनको दो पार्ट्स में डिवाइड करने वाला हूँ। आज की वीडियो के अंदर आपको पहले चार एपिसोड्स की एक्सप्लेनेशन मिलेगी और कल की वीडियो के अंदर आपको बाकी के चार एपिसोड्स और थ्योरीज वगैरह मिल जाएंगी। और सबसे बढ़िया बात यह है कि इस सीरीज के अंदर आपको सारे हॉरर एलिमेंट्स मिल जाते हैं, लाइक विचक्राफ्ट आपको यहाँ पर मिल जाएगा, बहुत सारे स्केरी स्पिरिट्स मिल जाएंगी, ढेर सारी चीजें यहाँ पर आपको मिलती हैं। और दोस्तों, ये जो सीरीज है वो सेम नाम की नॉवल से इंस्पायर्ड है जिसको लिखा है टॉड ग्रिमसन ने। और हाँ, ये सीरीज आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस में मिल जाती है। तो सबसे पहले आप जाकर इस सीरीज को देख लीजिए, मेरा पर्सनल रिकमेंडेशन है। तो चलिए अब बिना किसी देरी के चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। एपिसोड वन की स्टार्टिंग में हम देखते हैं लीसा नोवा को, जो कि एक जंगल के रास्ते से लॉस एंजलिस जा रही थी एंड ये नाइन्टीज की बात है। वो फ्यूल स्टेशन पर रुककर अपने एक्स बॉयफ्रेंड कोड को कॉल करती है एंड उसके पास कुछ दिन रुकने के लिए बोलती है, जिस पर वो हाँ कर देता है। लीसा असल में एक स्ट्रगलिंग फिल्म मेकर थी और लीसा ने रिसेंटली एक हॉरर शॉर्ट फिल्म बनाई थी जो कि उसने जंगल में शूट करी थी। लीसा की शॉर्ट फिल्म का नाम था ल्यूसीज आई। खैर, फ्यूल स्टेशन पर एक आदमी लीसा पर नजर रख रहा था, बट लीसा उसको इग्नोर कर देती है। अब वो कोड के घर पर जाती है और वो कोड को ये बताती है कि एक बहुत ही बड़े फिल्म मेकर लू बर्क ने लीसा की शॉर्ट फिल्म को सिलेक्ट किया है और वो लीसा की मूवी को एक चांस देना चाहता है। ये सुनकर कोड बहुत ही ज्यादा खुश होता है। अब अगली सुबह लीसा जागती है और वो कोड की गर्लफ्रेंड क्रिस्टीना से मिलती है, जहां पर वो लोग थोड़ी बात करते हैं। एंड यहाँ पर हमको ये दिखाई देता है कि क्रिस्टीना लीसा को ज्यादा पसंद नहीं करती। अब लीसा लू से एक रेस्टोरेंट में मिलने जाती है, जहां पर लू से ये बोलता है कि उसने लीसा की शॉर्ट मूवी देखी है और वो लीसा की मूवी की अडेप्टेशन बनाना चाहता है। बट लीसा का यहाँ पर ये कहना था कि वो खुद ही मूवी को डायरेक्ट करना चाहती है और लू उस पर एग्री हो जाता है। यहाँ पर अब लू लीसा को एक टोकन अमाउंट भी देता है ताकि वो अपने लिए एक अच्छा अपार्टमेंट ले सके, क्योंकि वो अपेरेंटली कार में ही रह रही थी। तभी वहां पर लीसा की मुलाकात सुपरस्टार रॉय हाथवे से भी होती है। साथ ही हम यहाँ पर उसी बाइक वाले आदमी को भी लीसा पर नजर रखते हुए देख पाते हैं। अब अगले सीन में लीसा अपने डायरेक्टर फ्रेंड जूल्स ब्रैंडनबर्ग से लू का कॉन्ट्रैक्ट पढ़वाती है, जहां पर कॉन्ट्रैक्ट में जूल्स सब कुछ नॉर्मल बताता है एंड ऑब्वियसली लीसा उस कॉन्ट्रैक्ट पर साइन कर देती है। लीसा ने एक अपार्टमेंट भी ले लिया था और रात को वो अपने अपार्टमेंट में होती है, जहां पर वो बाहर कुछ कैट्स को एक कायोटी को खाते हुए नोटिस करती है और साथ ही एक लेडी को उस पर नजर रखते हुए भी देख पाती है। अब अगले दिन लीसा लू के साथ एक पार्टी में जाती है, जहां पर उसको रॉय मिलता है और वो लोग थोड़ी बात करते हैं। रॉय लीसा को एक लेडी के बारे में बताता है जो पूरी पार्टी में लीसा पर ही नजर रखी हुई थी।
और उसका ये कहना था कि इस तरह की पार्टीज में कोई भी बिना मतलब के किसी पर नजर नहीं रखता। और इसी लेडी को हमने लीसा के अपार्टमेंट के बाहर भी देखा था। अब वो लेडी लीसा के पास में आती है और लीसा से बात करने लगती है। उस लेडी का नाम यहाँ पर बोरो था और वो कुछ मिस्टीरियस फील होती है। वो लीसा को लू के बारे में बोलती है कि लीसा लू को सिर्फ सोचने भर से हर्ट कर सकती है और उसका ये कहना था कि वो उसको धोखा देगा। खैर अब लीसा लू के बारे में सोचती है और लू की नोज से ब्लीडिंग होने लगती है, जिससे लीसा भी शॉक्ड हो जाती है क्योंकि उसने उसकी नाक को तोड़ने के बारे में सोचा था। खैर बोरो लीसा को अपना एड्रेस देकर पार्टी से चली जाती है और लू भी लीसा को ड्रॉप करने के लिए जाता है। लू अब एक सुनसान जगह पर लीसा को किस करने की कोशिश करता है, जिस पर लीसा मना कर देती है और थोड़ी गुस्सा हो जाती है। इस बात से लू लीसा को वहीं पर छोड़कर चला जाता है। अब नहाते टाइम लीसा ये नोटिस करती है कि उसके हाथ पे लिखा गया एड्रेस जो कि बोरो ने लिखा था वो मिट ही नहीं रहा, यानी कि ये औरत वाकई में मिस्टीरियस थी। अब अगले दिन लीसा अपने घर पर होती है जहां पर उसको बोरो की एक कैट मिलती है जो बोरो अपने साथ ले गई थी, जिससे लीसा को थोड़ा सा शौक लगता है। एंड पार्टी में बोरो ने लीसा से ये भी कहा था कि वो उसकी कैट को लेती आए। खैर अब घर पर कोड आता है जो लीसा को ये बताता है कि लीसा की मूवी को अब जूल्स डायरेक्ट कर रहा है, जिसको सुनकर लीसा गुस्से में लू के पास जाती है। लू के साथ लीसा की बहस हो जाती है और लू लीसा को चोक करते हुए इंसल्ट करता है। अब इस चीज से लीसा बहुत ही ज्यादा दुखी हो जाती है और वो सीधा बोरो के घर पर पहुंच जाती है, जहां पर उसको उसका पीछा करने वाला आदमी मिलता है, यानी कि वही बाइक वाला व्यक्ति जिसका नाम पियर होता है। अब लीसा घर के अंदर बोरो से मिलती है और वो उसको लू पर एक कर्ज डालने का बोलती है। बोरो लीसा के कर्ज के लिए रेडी हो जाती है। अब बोरो लीसा को उसकी पेमेंट के बारे में बताती है और सडनली लीसा को दर्द शुरू हो जाता है और वो अपने मुंह से एक किटन उगलती है जिसको बोरो ले लेती है और यही बोरो की पेमेंट थी। और इसी के साथ में एपिसोड वन का अंत हो जाता है। एपिसोड टू की स्टार्टिंग लीसा से होती है जो बोरो के घर पर थी। बोरो लीसा को एक रिचुअल के बारे में बताती है जो वो अभी परफॉर्म करने वाली थी। साथ ही बोरो लीसा को एक हैमस्टर से बना हुआ स्ट्यू भी खाने के लिए देती है, जिसके बाद में लीसा की हालत थोड़ी खराब होने लगती है और वो नशे जैसी स्टेट में चली जाती है। बोरो ये बताती है कि इस रिचुअल में लीसा और लू एक दूसरे से जुड़ने वाले थे, बट इस रिचुअल के सरकमस्टेंसेस की वजह से लीसा स्पिरिट वर्ल्ड से भी कहीं ना कहीं जुड़ सकती थी। बोरो लीसा को लू की फोटो और प्यूबिक हेयर लाने के लिए बोलती है, जो कि रिचुअल में यूज होने वाले थे और उसके पास में बस 24 घंटे ही थे। जिस बात को सुनकर लीसा उनको लेने वहां से चली जाती है। लीसा अब कोड के पास में जाती है जहां पर वो अपने कर्ज के बारे में उसको बोलती है जो वो लू पर लगाने वाली थी। कोड को लीसा की बातें अजीब लगती है और वो लीसा को दो क्रिमिनल्स ली और जो के बारे में बताता है जो लीसा की मदद कर सकते थे। तो बेसिकली यहाँ पर ये जो कोड है वो drug dealer kind of guy है। लीसा अब एक रेस्टोरेंट में जाती है जहां पर उसको जो और ली मिल जाते हैं। वो दोनों लीसा की मदद करने के लिए रेडी हो जाते हैं। वो उन दोनों को 50-50 डॉलर्स देती है, जिसके चलते वो तीनों ही लू के घर पर जाते हैं। लीसा की हालत अब धीरे धीरे खराब होने लगी थी और उसको एक वाइट स्पिरिट बार बार हॉन्ट कर रही थी।
लीसा को ल्यू के घर पर उसकी फ़ोटो तो मिल जाती है, लेकिन उसके प्यूबिक हेयर्स नहीं मिल पाते। और तभी यहाँ पर लीसा जॉनथन से मिलती है, जो कि लू का बेटा है। जॉनथन लीसा से कुछ भी नहीं बोलता क्योंकि वो अपने डैड को पसंद नहीं करता था, जिसके बारे में आगे के एपिसोड्स में बात होने वाली है। खैर, अब लू के घर की जो मेड होती है, वो पुलिस को बुला लेती है और वहाँ पर लीसा भागने की कोशिश करती है। और तभी उसको ये पता चलता है कि जो मदद करने वाले लोग हैं, वो जो और ली नहीं है, बल्कि कोई और ही हैं। तभी वहाँ पर लीसा को अरेस्ट कर लिया जाता है और उसको जेल में भेज देते हैं। जेल के अंदर लीसा को कुछ लेडीज़ बुली करती हैं और यहाँ पर लीसा फिर से एक किटन उगलती है। अब तभी एक ऑफिसर आकर उस किटन को ले जाता है जो कि मेरे हिसाब से बोरो का ही आदमी होगा, या फिर उसने पुलिस वाले को अपने वश में किया होगा। खैर, अब तभी रॉय आकर लीसा की बेल करवाता है और लीसा उसको अपने कर्ज के बारे में बताती है जो वो लू पर लगाने वाली थी। तभी लीसा अपने घर पर एंटर करती है जहाँ पर उसके पास लू आता है। अब लू ने उन दोनों ही क्रिमिनल्स को अपने साथ में मिला लिया था। वो उससे बात करता है और लीसा के कर्ज का मज़ाक बनाने लगता है और वो अपने प्यूबिक हेयर लेने के लिए लीसा को बोल देता है। लीसा अब वो हेयर और ल्यू की फ़ोटो लेकर बोरो के पास में जाती है क्योंकि रिचुअल करने के लिए बस दस मिनट ही बचे थे, जहाँ पर अब बोरो अपना रिचुअल कंप्लीट करती है। यहाँ पर एक खास बात ये थी कि वो जो स्ट्यू था वो उसको इन 24 घंटे के अंदर ही खत्म करना था, जो कि वो कर देती है। अब लीसा और लू एक तरह से एक दूसरे से जुड़ जाते हैं और हम लू को भी बाउंडेशन में आता हुआ देख पाते हैं। अब अगली सुबह बोरो लीसा को एक प्लांट देकर घर में भेज देती है और आखिरी सीन में हम बोरो को एक कैट का ब्लड पीते हुए देख पाते हैं। और यहाँ पर हमको ये समझ आता है कि बोरो जो है वो कैट्स पर फ़ीड करती है, लेकिन ये जो बिल्लियाँ हैं वो आम बिल्ली नहीं है, जिसके बारे में हमको आने वाले एपिसोड्स में पता चलेगा। और इसी के साथ में एपिसोड टू का भी अंत हो जाता है। अब एपिसोड थ्री की स्टार्टिंग लीसा के एक नाइटमेयर से होती है, जहाँ पर वो जंगल में एक औरत को देखती है, जिसका फेस नहीं था। साथ ही साथ वो उसी व्हाइट स्पिरिट को देखती है जो उसको कंटिन्यूसली हॉन्ट कर रही थी। लीसा अब जागने पर अपने रूम में बोरो के दिए हुए प्लांट को देखती है जो कि काफ़ी बड़ा हो गया था और पूरे अपार्टमेंट में उसकी ब्रांचेस फैल गई थी। लीसा अब अपने नीचे वाले अपार्टमेंट में भी उस प्लांट को चेक करती है। अब लीसा से मिलने लू आता है जो लीसा के कर्ज का मज़ाक बना रहा था, एज कर्ज फेल हो गया था। और वो लीसा को न्यूज़पेपर की हेडलाइन दिखाता है जिसके अंदर लू की न्यू मूवी के बारे में बहुत तारीफ़ लिखी हुई थी। लू लीसा को लॉन्च के लिए भी इनवाइट करता है, बट लीसा मना कर देती है। लीसा अब अपने अपार्टमेंट के नीचे वाले फ्लोर पर जाती है और अपने नाइटमेयर वाली लेडी को ड्रॉ करने लगती है। तभी वहाँ पर बोरो आती है जो कि उसकी पेंटिंग की तारीफ़ करती है और लीसा उसको ये बोलती है कि लू को कुछ भी नहीं हुआ और कर्स बिल्कुल फेल हो चुका है। अब इस बात को सुनकर बोरो ये बोलती है कि लीसा को लॉन्च पर जाना चाहिए क्योंकि लू के साथ वहाँ पर कुछ भी हो सकता है। लीसा बोरो की बात मान लेती है और लू के साथ लॉन्च पर चली जाती है। लीसा और लू लॉन्च कर रहे होते हैं, तभी लू को हिकअप्स आने लगते हैं।
बट लीसा यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही चीज़ें एक्सपेक्ट कर रही थी तो वो काफ़ी डिसअपॉइंट हो जाती है। लीसा बोरो के पास जाकर उसको ये बोलती है कि लू को कुछ भी नहीं हो रहा, बट लीसा को नाइटमेयर्स आते हैं, वॉइसेस सुनाई देती हैं और एक वाइट स्पिरिट उसको हॉन्ट कर रही है, जिस वजह से लीसा को लग रहा है कि कर्स का असर लीसा पर ही हुआ है। अब बोरो लीसा को ये बोलती है कि वो लू को भी इफेक्ट कर सकते हैं और लीसा को बोरो के दिए हुए प्लांट के फ्लावर की एक चीज को लू के अंदर भेजना होगा, यानी कि जो फ्लावर का सेंटर पार्ट होता है वो। लीसा बोरो की बात मानते हुए अपने अपार्टमेंट के अंदर उस प्लांट के फ्लावर को सर्च करने लगती है और तभी उससे मिलने वहां पर क्रिस्टीना भी आ जाती है और क्रिस्टीना भी लीसा की हेल्प करने लगती है और उसको एक फ्लावर मिल जाता है और लीसा उस फ्लावर के अंदर एक इंसेक्ट को नोटिस करती है और वो उस इंसेक्ट के साथ में ही उस सेंटर पार्ट को भी अपने साथ रख लेती है ताकि वो उस चीज को किसी भी तरह से लू के अंदर भेज सके। लीसा और क्रिस्टीना को सडनली लीसा के रूम से आवाज आती है जहां पर वो लोग एक बेसमेंट गेट को नोटिस करते हैं जो कि आज से पहले वहां पर नहीं था। लीसा और क्रिस्टीना उसको खोलने की कोशिश करती है बट वो गेट नहीं खुलता। तभी लीसा के पास में रॉय का कॉल आता है और रॉय लीसा को लू की पार्टी के बारे में बताता है, जिस पर वो उसकी डेट को कैंसिल करते हुए अपने आप को उसके साथ चलने के लिए बोलती है, जिस पर रॉय मान जाता है। रॉय और लीसा पार्टी में जाते हैं जहां पर लीसा को बोरो मिलती है जो कि एक डेड लेडी के साथ में थी, यानी कि ये जो बोरो है वो आम औरत नहीं है। तो फिलहाल के लिए हम ये कह सकते हैं कि वो एक विच है, लेकिन यहाँ पर बात इससे कहीं ज्यादा गहरी है। खैर लीसा अब आगे जाती है जहां पर जोनाथन लीसा को ये बताता है कि आज लीसा की ही मूवी दिखाई जानी है। लीसा अब स्क्रीनिंग रूम में जाती है जहां पर मूवी का न्यू डायरेक्टर जूल्स मूवी के बारे में बात कर रहा था। लीसा को जूल्स पर गुस्सा आता है और वो उसको हेट करने लगती है क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट उसी ने पढ़ा था और उसने उसको धोखा दिया। लीसा अब स्क्रीनिंग छोड़कर बाहर आ जाती है जहां पर वो लू को अकेला पाती है जो कि ड्रग्स कंज्यूम कर रहा था। लीसा अब लू के साथ में ड्रग्स को लेने लगती है और चुपके से लू के ड्रग्स के अंदर उस इंसेक्ट और फ्लावर को डाल देती है जिसे लू कंज्यूम कर लेता है। उसको लेने के बाद में लू ये भी बोलता है कि ये कौन सा माल है क्योंकि इतना ज्यादा हैवी डोज उसने आज तक नहीं लिया। खैर अब स्क्रीनिंग के बाद में सब लोग बाहर आ जाते हैं और अब सडनली लू को अपनी बॉडी पर बहुत ही ज्यादा इचिंग महसूस होने लगती है, जिसे देखकर सभी लोग उस पर हंसने लगते हैं और लीसा भी यहाँ पर काफी खुश थी, एटलीस्ट हिकअप से तो बेटर ही था। अब तभी लीसा जूल्स को पूल के पास में देखती है और लीसा को उस पर बहुत गुस्सा आता है। लीसा जूल्स को गुस्से में इस कदर देखती है कि सडनली उसकी बॉडी पर आग लग जाती है और जूल्स जलते हुए पानी में गिर जाता है और उसको थर्ड ग्रेड बर्न्स आते हैं। वहां पर लीसा के पास बोरो आती है जो उसके इस एक्शन से थोड़ी सी सरप्राइज्ड हो जाती है और बोरो का यहाँ पर यह कहना था कि ये उसने नहीं किया, ये लीसा ने खुद किया है और लीसा को ऐसा करने का बहुत ही ज़्यादा रिग्रेट होने लगता है। और साथ ही साथ हम यहाँ पर ये भी समझ सकते हैं कि लीसा के पास में कुछ स्पेशल एबिलिटीज़ हैं और इसी के साथ में एपिसोड तीन का भी अंत हो जाता है।
एपिसोड फोर की स्टार्टिंग में लीसा अपने घर पर जाती है, जहाँ पर उसको बेसमेंट डोर से कुछ आवाजें आ रही थी। लीसा बेसमेंट डोर को खोलती है और वो ओपन हो जाता है और लीसा नीचे बेसमेंट में चली जाती है। नीचे लीसा को एक काउच रखा हुआ मिलता है और तभी उसको अपने नाइटमेयर वाली बिना फेस वाली लेडी हॉन्ट करती है, जिसे देखकर वो डर जाती है और वापस अपने रूम में आ जाती है। और साथ ही साथ वो उस बेसमेंट के ऊपर किसी चीज को रख देती है ताकि वो ओपन ना हो। अब हम देखते हैं लू को, जो कि अपने घर पर पेस्ट कंट्रोल करवा रहा था, क्योंकि उसको जो उस दिन इचिंग हुई थी उसको ऐसा लग रहा था कि उसको किसी इंसेक्ट ने काट लिया है। अब लू के नाम पर एक पार्सल आता है जिसको उसकी हाउस कीपर अंदर ले जाती है। साथ ही वो हाउस कीपर घर के मेन डोर पर एक बड़े से ब्लैक डॉग को नोटिस करती है जो कि बाहर बैठा हुआ था। अब हाउसकीपर उस पार्सल को लू को दे देती है जिसमें लू की फेवरेट कॉफी बीन्स थी, जिससे उसका दिमाग सही रहता था। ल्यू अब उस पार्सल को ओपन करता है, लेकिन वहां के स्टाफ की वजह से वो डिस्ट्रैक्ट हो जाता है और वो पार्सल को वहीं पर छोड़कर चला जाता है। अब उस पार्सल के अंदर से हम एक बड़े से स्पाइडर को बाहर आता हुआ नोटिस करते हैं जो कि घर के अंदर घूमने लगता है और वो जॉनथन को काट लेता है, जिससे जॉनथन की तबीयत काफी खराब हो जाती है और उसको हॉस्पिटल में एडमिट करवाया जाता है। लॉन्च पर अब लू लीसा से मिलता है और ये बोलता है कि लीसा को अपना कर्स वापस ले लेना चाहिए क्योंकि इससे लू को बहुत प्रॉब्लम्स होने लगी हैं और वो नहीं चाहता कि आगे कुछ गलत हो या फिर उसकी फैमिली के साथ में। लीसा लू से ये बोलती है कि उसने कोई भी कर्स नहीं किया है और वो वहां से चली जाती है। लू को अब लीसा पर शक होता है और वो उसके घर में घुसने वाले गुंडों यानी कि जेम्स और रैल्फ को लीसा का पीछा करने के लिए बोलता है। अब लीसा एक पेट शॉप में बोरो से मिलती है और वो बोरो को सब कुछ रोकने के लिए बोलती है, जिस पर बोरो मना कर देती है और वो ये नहीं रोक सकती। वो वहां पर असल में फिशेस लेने के लिए आई थी। लीसा और बोरो की बात हो रही होती है कि तभी वहां पर एक लेडी आती है जो कि बोरो को जेनिफर के नाम से बुलाती है, बट बोरो ये बोलती है कि वो जेनिफर नहीं है और उस लेडी ने उसको मिसअंडरस्टूड कर लिया है। लीसा बोरो से ये बोलती है कि वो उसके मुंह से किटन्स का निकलवाना अब रोक दे, जिस पर बोरो हाँ कर देती है। लीसा मॉल के बाहर उस लेडी की कार का नंबर नोट कर लेती है क्योंकि वो उससे बात करना चाहती थी। दूसरी ओर रैल्फ और जेम्स लू को लीसा के बारे में बताते हैं कि लीसा किसी लेडी से मिलती है। लीसा अब कोड के साथ अपने घर में बैठी हुई होती है कि तभी वहां पर रॉय आता है, जो लीसा को उसके नोट किए हुए कार के नंबर से एक लेडी सोना का एड्रेस बताता है और रॉय और लीसा सोना के घर पर निकल जाते हैं। यहाँ पर कोड और उसकी गर्लफ्रेंड क्रिस्टीना को काफी शौक लगता है कि वो इतने बड़े फिल्म स्टार रॉय के साथ में घूम रही है। खैर लीसा और रॉय उस लेडी से बात करते हैं कि पेट शॉप में सोना ने बोरो को जेनिफर क्यों बुलाया था, जिस पर वो ये बताती है कि असल में बोरो का असली नाम जेनिफर है और वो 10 साल पहले अचानक से गायब हो गई थी। और साथ ही सोना उन दोनों को बोरो के हस्बैंड का एड्रेस भी दे देती है।
वहीं दूसरी ओर हॉस्पिटल में हम बोरो की भेजी गई एक डेड लेडी को जॉनथन के पास आता हुआ देख पाते हैं और अचानक से ही जॉनथन एक ट्रांस जैसी स्टेट में हॉस्पिटल से कहीं चला जाता है। अब बोरो के घर के अंदर वो फिशेस का एक मिक्सचर बनाती है जो कि वो किसी आदमी के अंदर इंजेक्ट कर देती है, जो कि मेरे हिसाब से यहाँ पर जॉनथन ही होगा। और यहाँ पर एक चीज क्लियर हो जाती है कि बोरो के यहाँ पर जितने भी उसके सर्वेंट्स हैं वो असल में डेड पर्सन्स हैं जो कि किसी रिचुअल के द्वारा उसके कंट्रोल में रहते हैं। अब यहाँ पर लीसा की तबीयत काफी ज्यादा खराब होने लगी थी और रॉय और वो एक होटल में रुक जाते हैं और इस चीज का इफेक्ट हम लू पर भी देख पाते हैं जिसकी हालत काफी खराब होने लगी थी। उसको कुछ नाइटमेयर्स आने लगे थे और उसके दिमाग में एक अजीब सी आकृति बनती थी जिसका सिग्निफिकेंस आने वाले एपिसोड्स में हमको पता चलेगा। लीसा अब बाथरूम में होती है जहां पर उसको बहुत ही ज्यादा पेन शुरू हो जाता है और वो अपने रिब्स के साइड पर एक घाव को नोटिस करती है। अब लीसा का पेन बहुत ही ज्यादा बढ़ जाता है और वो अपने घाव के अंदर से एक किटन को बाहर निकालती है, क्योंकि लीसा ने बोरो से ये बोला था कि वो अपने मुंह से अब किटन्स को नहीं निकलवाना चाहती, तो बोरो ने उसको एक दूसरा और दर्दनाक रास्ता दिखाया था, क्योंकि बोरो अपनी पेमेंट तो लेगी ही। खैर इस चीज से यहाँ पर लू की हालत भी खराब होने लगती है क्योंकि वो दोनों जुड़े हुए थे। अब होटल के अंदर पियर आता है और किटन को ले जाता है। तभी लीसा और रॉय इंटीमेट होने लगते हैं, जहां पर लीसा अपने घाव को हर्ट कर रही थी जो कि उसको अच्छा लगता है। अब अगले दिन लू बोरो के घर पर जाता है, जहां पर बोरो लू को ये बताती है कि लीसा को बोरो ने अपने पास आने के लिए बुलाया। यानी कि यहाँ पर हम ये भी समझ पाते हैं कि बोरो लीसा के पीछे बहुत पहले से ही थी, क्योंकि पियर उसका स्टार्टिंग से ही पीछा कर रहा था। लू अब बोरो से उसके साथ होने वाली चीजों को रोकने के लिए बोलता है, जिस पर बोरो ये बोलती है कि वो कुछ भी नहीं कर सकती और लू को खुद ही सब कुछ करना होगा। साथ ही साथ अब वो लू को लीसा के पास्ट के बारे में पता करने के लिए भी बोलती है, जिसके साथ में लू वहां से चला जाता है और हम जॉनथन को देखते हैं जिसको बोरो ने अपने रिचुअल से ब्रेन डेड कर दिया था और अब जॉनथन भी बोरो का नया सर्वेंट बन गया है। और वो एपिसोड फोर का भी यहीं पर अंत हो जाता है। तो दोस्तों ये थी पहले चार एपिसोड्स की एक्सप्लेनेशन। उम्मीद करता हूं कि आपको अभी तक ये सीरीज पसंद आ रही होगी। यहाँ पर काफी सारे सवाल हैं, काफी सारी थ्योरीज हैं जो कि अगली वीडियो में खुल जाएंगी, यानी कि असली पत्ते जो हैं वो अगली वीडियो में खुलने वाले हैं, जो कि आपको कल ही मिल जाएगी। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो और अगर आपको इस तरह की और सीरीज देखनी है मेरे चैनल पर तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो को एक लाइक कर देना और comment करके बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो मैं आप सबको मिलता हूं अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए।